खाबर देवरिया से है जहां उत्रप्रदेश की राजिपाल श्रीमती अनन्दी बेन पटेल कई विभागों के कारिकरों में शामिल हुई उनके स्वागत में राजिय मंत्री जै प्रकाश निशाद और जिलादिकादी अमित किशोड ने उन्हें गौड अफ ओनर दिया साथी राजिपाल की सुरक्षा को लेकर भारी मात्रा में पुलिस बल तेनाथ किया गया हमीर्पुर में किसानों ने SGM को ग्यापन सौपा आपको बता दें कि ट्रकों से उटने वाले धूल की वज़े से किसानों की फसले बरबाद हो रही थी जिसे परिशान होकर किसानों ने गयापन सौप कर समस्या का समधान करने की मांगी साथ ही किसानों ने समधान ना होने पर प्रजर्शन करने की बात कही खबर बलिया से है जहां थाना चौकी इंचार्ज ने दो पुलिस करीओं के साथ मिलकर एक दुकानदार की जब कर पिटाई कर दी पूरा मामला बाजडी कोतवाली श्यत्र के सुल्तानपुर चौकी का है जहां वहां चेकिंग के दोरान चौकी इंचार्ज ने दुकानदार को लाथ गूसों से जब कर पीड दिया नहीं नहीं पिटाई के बाद उसका चालान भी काट दिया जिसके बाद ग्रामीडों ने गुसे में आकर पुलिस चौकी का घेराब किया खवर पीली भीज से है जहां लूटपा की घटना को अंजाम देने वाले दो अभ्यूकतों को पुलिस ने गरफतार कर लिया आपको बता दे कि दो दिन पहले दिद्धार लुटेरों ने दो लाख रुपे की लूट की थी मुखिबीर की सूशना के बाद मौके पर पहुचे पुलिस ने कारवाई करते हुए दो अभ्यूकतों को गरफतार कर लिया ताथी उनके पास से दो अवैद कमंचे खार्तू समेट नकदी बरामत किये खबर अमिठी से है जहां डियम अरुन कुमार ने कादू नाला थौरी मार्ग पर बन रहे रेलवे अंडरपास का निरिक्षन किया सड़क की मरमत को लेकर डियम ने अधिकारियों को निर्देश दिये आपको बता दे कि इसी सड़क की कई बार जाच की जा चुकी है जिसमें अभी तक की कोई भी कारवाई नहीं की गई है खबर बांदा से है जहां पंचाय चुनाप को लेकर ADG ने अधिकारियों के साथ बैठक की ये जोरान ADG प्रियागरा जोन ने पुलिस अधिक्षक की कारशाली की करहाना की बैठक के दोरान ADG ने अपराद और अपराधियों से सम्बंदित सवालों का जवाब नहीं दिया कांदूर में दर्दनाग साड़क हाथसा हो गया आपको बता दे कि तेज रफ्तार कंटेनर ने बैक सवार दो युवगों को पीछे से टक्कर मार दी और मौके से फरार हो गए हाथसे में घायल दोनों युवगों की मौके पर ही मौत हो गई सुषना के बार मौके पर पहुची पुलिस ने दोनों शवगों कबजे में लेकर पोस्मौटम के लिए भीज दिया ख़वर बादा से है जहां युवग का शवग पानी में तैरता हुआ मिला इस्थानी लोगों ने मामले की सुषना पुलिस को दी सुषना के बार मौके पर पहुची पुलिस ने शवगों कबजे में लेकर पोस्मौटम के लिए भीज दिया साथ ही पुलिस ने शवग की शिनाफ करनी शुरू कर दी है ख़वर परुखाबाद से है जहां मेला थाना प्रभारी की लापरवाही सामने आई है आको मता दे कि वरेली हाईवे पर बने गंगापुल पर भारी जाम देखने को मिला जाम के चलते लोगों को काफी परिशान्यों से जूजना पड़ा परिशान लोगों ने जाम का वीडियो बना कर सोशल वीडिया पर वारेल कर दिया खबर परुखाबाद से है जहां जमीनी विवात के चलती दबंगों ने घर में घुसकर युवक की जब कर पिटाई कर दी मामला थाना राजेपुर शेत्र का है पिटाई से घायल युवक को परिजनों ने सीचसी में भर्दी कराया साथी मामले में पुलिस को तहरीर दे दी